नमशक्र दोस्तों आज हम 12 अगस 2020 का वोल्ड अफिर्स का पाट 3 देखेंगे हमने पहले दो पाट में चायना तायवान रिलेशेंज चायना हॉंग कांग रिलेशेंज चायना जि मिलाई के ओपर हमने जुबात की है डिटेल से बात की है उसके बाद आमेरिकन से बात की है पं के साथ कांग्रेस के मना करने के बावजूद वो आगे बढ़ाई थी तो उन्होंने जो इंटरनल इंक्वाईरी हुई थी उसमें इनको क्लीन चिट मिल चुकी है उसके बाद उनको यूरोपियन विजिट है वाट इफिशल इंटेलिजेंस हवाई और चाइना को लेकर के की ग किया है फिर डबलो चू के यह तरफ से जो जरी के रिव्यू जाना है रशिन वेकीन का इना डेनियो मिस्कूस का सुनान के लिंक्स का चलिए हम शुरू करते हैं बेसिकली जब हम इसकी बात करेंगे तो हम बुटान लॉकडाउन में हम इसके बाइलेटरल ट्रेड जो लिया है यह spread of COVID-19 को रोकने के लिए किया गया है और यह पहली बार उन्होंने यह decision लिया है तो यह बहुत important है कि इतने महीनों के बाद भी भुटान ने कोई step नहीं लिया था complete lockdown की तरफ लेकिन अब उन्होंने किया है तो pressing up pause बटन आ गया है इंडिया और भुटान के ब agreement of 1972 1972 year को important है याद रखेगा और इसको लेटर renew किया था मुदी सरकार ने नवंबर 2016 में और उसके बाद यह came into force जो अमल में आ गया था प्रभावी ततका प्रभाव शाली हो गया था जुलाई 2017 में इसके बाद एक खास बाद आ रहे कि volume of trade कितना है इंडिया और भुटान के प्रभीज में तो यह करीब करीब annual के हम बात कर रहे हैं यहां पर तो यह करीब करीब आपका 9000 करोड है इसमें जो भुटान के जो टूटल इंपोर्ट्स है उसमें जो है 84 परसंट जो हैं वो डारेक्ली इंडिया से जाते हैं और जो भुटान एक्सपोर्ट करता है अलग कंट्रीज को उसमें जो आपका 78 परसंट है वो इंडिया को आता है और जो बागी जो रूट होता है जैसे बंगलादेश को रूट किया तो वह भी वाया इंडिया जाएगा बंगाल के दूर तो बंगाल का क्या रेलिवेंस से चलिए हम आगे देखते हैं इस तो complete lockdown को trade impact में तो 78 परसंट जो हैं भूटान के experts वो इंडिया आते हैं डिरेक्टल लेकिन जो रूट होता है जैसे मैंने भी कहा वो वाया बंगाल होता है तो यह किस तरीके से होता है यह जो कुछ few places है यह important है UPSC perspective से तो बहुत important है banking में पूछे जा सकते हैं जैसे business capital of Bhutan तो यह फियॉन शौलिंग प-H-U-E-N-T-S-H-O-L-I-N-G तो यह इन से मिलते जलते नाम रख रहेंगे और तब फिर आपको एक guess work लगाना पड़ेगा तो आप याद रखें फियू सौलिंग यह business capital of Bhutan है यह कहां पर है UPSC वाले इसक बंगाल से Bhutan की business capital टच होती है और यह किसके site में है जाएंगान के तो यह places आपको याद रखें तो आपको advantage मिलेगा आपको returns में essay लिखने के लिए answers लिखने के लिए this will help you definitely on trade और जैसे कि हम Paul Krugman के वेर हम बात करें तो economic job रहें पर हम का बहुत काम है nobel prize winner है किस तरीक से जो बhutan की जो location है वो कितनी strategic है जैसे डोकलाम में हमने देखा तो जो chicken neck वाला area है उसको लेकर कि बhutan के और इंडिया के relations जो हम स्टॉरिक रहे हैं बhutan के हम इंडिया से काफी मदद हुई है और इंडिया के लिए भी बhutan बहुत important है और बhutan के लिए तो Indians हैं ही important और चाइना क perspective में चाहना की जो ambitions हैं जिस तरीके से उसने Sri Lanka, Nepal, Bangladesh, Pakistan तो भुटान के साथ भी जिस तरह से जागे जाएंगे अभी बीच में ख़बर भी आया थे कि भुटान ने शायद पानी रोका है लेकिन भुटान ने वह सी दिन next day clarification दे दिया था कि पानी उन्होंने नहीं रोका है तो issue address होगा जिस भी तरह से address होगा मैं इस backdrop को थोड़ा सा repeat करके उस तरह की details में आपको दिये दूँगा चलिए हम आगे देखते है तो यह अदिलपूर के साथ एक चाहिज में और बताता चलिए कि जलपाई गुड़ी एक जगा है अस्पिंगाल में वहां से भी भुटान का border share होता है और एक जगा और एक स्टेट और है असम महां से भी भुटान का border share होता है तो इंडिया जो है बिसिकलिए भुटान के लिए ट्रेट के परस्पेक्टिव में बहुत क्रूशियल है चलिए हम इसको आगे देखते हैं बिलरूस की हम बात करते हैं स्विटलाना तिखानों वह उसका आया जो यह है इनको लिट्वानिया जाना पड़ा है जाहिर से बात है कि यह नहीं चाहती दें जाना लेकिन इन्होंने विक्टरी क्लीम की थी प्रेजिडेंटर अलेक्जैं अब यह लिट्वानिया क्यों गई है किस तरह से गई है इसके बारे में एक चीज़ और बताता चलो जाहिर से बात है लिट्वानिया ने कोई डिटेल से नहीं दी है नहीं यह नाटो मेंबर है लिट्वानिया तो इन्होंने कोई डिटेल अभी शीर नहीं करी है लेकिन बे वेशार शेरण देता है इसलिए काफी सेफ मना जाते हैं चलिए मिसको आप इसमें एक बात जो इंपॉर्टेंट है कि पोलेंड इसमें रेडिली मेडियेट करने को तयार होगे और मैंने जहां से पोलेंड की बात की थी कि माइक ओंप यूस हफ्ते पोलेंड भी जाएंगे औ तो पोलेंड जो है यहां पर उसके बड़े अम्बीशन से हैं बड़ा एक क्रूशल रोल प्रिबाना चाहता है तो उन्होंने यहां पर एक पेशकश की है कि हम बेलरूस क्राइसिस को रिजॉल्व करने में बट्विन अपोजेशन और प्रेसिडेंड एलेक्जेंडर के बी प्रोटेस्टर ने लेकिन कहा है कि हाला कि एलेक्शन जीत गए थी तो इनके जो एक एड है के लिजुने विका उन्होंने कहा है कि बेलरिंशियल अथारिटीज ने स्विचलाना को जो है लिथवानिया लेके गए हैं बिफॉर इंटर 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 एलेक्शन कमिशन शी लेकिन अब तो वह वहाँ चली गई है और वह सेफ हैं जिस तरीके समा के फरण मुनिस्टर ने कहा है तो यह उनका डिसेंचन नहीं था यह पूरी दुनिया जानती है तो उनकी जो स्पोक्सपरसन है एनक रुशलीना उन्होंने कहा थे कि opposition movement जो है वो continue करेगा उनके बिना चाहिए वो फिजिकरी तोर पर country के अंदर ना हो तो यह moment अभी बढ़ेगा इसलिए Poland ने इसमें पेशकर्ष की है अब जैसा भी आगे जो भी टरन लिंगे इवेंट्स मैं उसी दिन आपको यह आगे इस बैक्डॉर के थू मैं आपको आगे की continuation दे दूँगा चलिए हम प्रयाम मनेस्टर है इसका ना फैसन डियाव इन्होंने रेजाइन कर दिया है इनकी काडिया होई जैन की बहुं सरकार गई हम पर झालगे पर होगे इमेफ के साथ एक स्टॉल आ गया है इनका वह भी अगले स्लाइड में हम देखते हैं तो इनका जो कॉलाप्स हुआ था करेंसी इनकी कॉलाप्स है बेरें कुंग पैंस सिस्टेम इनका पैरलिस पहले थे था और उस पर गवर्मेंट भी रिजाइन कर गई है तो अब इंफलेशन जो वहाँ पर है वह पहले से काफी अनकंट्रोलिबल था लेकिन अब तो वह हाइपर इंफलेशन की तरफ बढ़ेगा इस पर एकॉनमिस्ट तो जो रेजिगनेशन लेकिन जो इसका प्रोटेस्टर्स हैं उन्होंने काया कि रेजिगनेशन अफ लेबनान गवर पर इयर्स जो इसमें बहुत ही हिस्टोरिकल डेट है एक तरीके की बहले रूट की और जिस तरह से इसके लिए सरकार को जाना पड़ा तो चार अगस्त को जो हैं इसमें 171 पीपल से हो छे हजार लोग इंजेड हो गए थे और थाउजन जो हैं उसमें हंड़र थाउजन जो तो भी इसमें काम करना पड़ेगा अगर लेबनान को वापिस हम लाएंगे और जिस तरह से डेप्थ में था उसमें जैसे पाल कुरुग में अगेन हम बात करते हैं उनका एक एससे पड़ा था मैंने अभी रिसेंटली तो उसमें यह कहा गया था कि 130 बिलियन डॉलर्स जो ह वो करीब करीब 100 कंट्री को चुकाने पड़ेंगे तो इतना बड़ा जो डेप्थ है यह किस तरीके से जाएगा अमिट कोरोन उसमें जब लॉपडाउन चल रहा है तो उस तरह से क्या होगा कि किस तरीके से और लोन लिया जाएगा तो एक तरीक जो डेप्थ का जो चक्र चलेगा तो उसमें लेब्डान के तो अभी हारत खराब है यूरोपेन यूनियून के आप देख चुके हैं ग्रीज, आइरलेंड, आइसलेंड, सारी कंट्रीज में तो यह किस तरीके से फ्यूचर जो टर्वाइल लेका पूरे वर्ड ओवर तो वह बहुत एक चिंता जनक ह हैं लेकिन जैसा भी होगा, हम उसको बिल्कुर डिसकस करेंगे, चलिए हम इस तरीके से समय निकल रहा है, वह यह वीडियो लंबा होता हो जा रहा है, मैं पॉलजाइज फॉर इट, वह रिव्यू के रेगरेशन वेकर इनको USA स्कूल खुलने की बात हुरी है, लेकिन वह मा इनके जो एक मिलिटरिस फॉक्स पर से उननने स्टीट्मेंट जारी किया है, तो किस तरीके से वर्ल्ड जो है, करोना है, फाइनेशल क्राइसिस है, डैप्थ क्राइसिस में लूम कर रहा है, चलिए हम नेक्स लेक्चर में हम काफे सारे चीज़े देखेंगे, जिसमें हमने फाइनेशल इस्टीशन, और बेकी रिस्ट्रक्चरिंग, फैक्टर आउटपूट, डिस इन्वेस्टमेंट जो कोर सेक्टर में हुआ है, जिस तरह से रीकॉल किया है उन्होंने, और जिस तरीके से इसकाप का, इंडिया, यूके का जो ट्रेट पैक्ट होगा, तो चलिए ह मिन सब को देखेंगे, थैक्यों सू मच पर लिस्निग, बाह शुक्रिया दूस्तों, नमशकर दूस्तों